क्या आप 20 करोड बनाने का solid plan जानना चाहते हैं? आज मैं आपको बताऊंगा step by step की आप कैसे पैसे बना सकते हैं एक solid plan के साथ, solid portfolio के साथ बताऊंगा आपको की मैं कैसे investing करता हूँ मैं कैसे minimum risk से maximum return generate करता हूँ और क्या है वो 20 करोड का solid plan वो भी आज मैं आपको बताऊंगा with proof वीडियो पूरा देखिए, ये वीडियो आपकी जिन्दगी बदलने वाली है तो नमस्कार मैं अंकेत, आप है market master में लाइफ में कुछ पाना हो तो आपको plan चाहिए होता है successful बनने के लिए plan चाहिए होता है 5 करोड बनाने के लिए plan चाहिए होता है 20 करोड बनाने के लिए यहाँ पर plan चाहिए होता है plan सबसे ज़ादा जरूरी है तो आज मैं आपके सामने यहाँ पर एक solid plan रखने वाला हूँ जिससे कि आप बड़ी असानी के साथ 20 करोड तक यहाँ पर बना सकते हो 20 करोड तो मैं वो solid plan आज आपके यहाँ पर सामने रखने वाला हूँ और proof भी दिखाऊंगा वीडियो बिल्कुल skip मत करिएगा याद रखेगा किसी ने कहा है कि a goal without a plan is just a wish plan की जरूरत हम सबको है लेकिन plan का एक approach भी होता है कि आप कौन साथ दाव यहाँ पर खेल रहे हो चलिए मैं आपको बताता हूँ मैंने जब यहाँ पर demate account अपना खुलाया तो मेरे साथ दिक्कते क्या होई हम सब के साथ यहाँ पर दिक्कते शुरू होती है मैं share खरीदना बेचना तो चालू कर दिया लेकिन मैं आपने life में देख रहा था कि चीजे सही नहीं जारी थी कभी buy कभी sell क्या हो रहा था life में कुछ समझ में नहीं आ रहा था बहुत सारी गलतियां हो रही थी life में क्या गलती हो रही थी कि जैसे मैंने chemical sector के 3-4 share खरीदे, bank के 3-4 share खरीदे देश की 10 सबसे बड़ी कंपनी के 3-4 shares खरीदे यहाँ पर इसके साथ मैं long term shares खरीदा, short term shares खरीदा, actually में क्या हो रहा था कि सब mix up हो गए मेरे demate account में मेरे को पता ही नहीं चल रहा था कि यहाँ से मैं निकलू कैसे, जब मैं यहाँ पर 2-3 share sell करता था, तो वो overall return यहाँ पर नीचे दिखाने लगता था तो समझ मैं नहीं आ रहा था, मैं चाहता था कि मेरे साथ चीजे rational हो rational हो, अगर मैं यहाँ पर 3-4 chemical shares खरीद रहा हूँ, तो मेरे को सिर्फ chemical shares का return पता होना चाहिए कि वो कैसा perform कर रहे हैं, अगर मैं देश की दस सबसे बड़ी company का 10 share खरीद रहा हूँ, तो मेरे को पता होना चाहिए कि वो 10 share कैसा perform कर रहे, 3-4 bank खरीद है तो वो 3-4 bank के return मेरे को पता होना चाहिए, मेरे को overall return नी चाहिए, मेरे को particular कैसा है पर्फर्म कर रहे हैं वो मेरे को यहाँ पर चाहिए था तो लाइफ में सब यहाँ पर mix up हो गया था फिर मैंने यहाँ पर थान लिया कि भाई ऐसे तो नहीं चलेगा ऐसे काम नहीं चलेगा कि डीमेट अकाउन खुला के यहाँ पर 50-60 से share ले लो कौन क्या हो रहा है कुछ पता नहीं पूरा problem यहाँ पर हो गया है तो इस problem से निकलने का मैंने यहाँ पर solution खोजना चालू किया देखें हमारे समय में आज से यहाँ पर 4-5 साल पहले बहुत ही जादा tough था क्योंकि हमारे पास यहाँ पर जादा यह problem का मैं solution ढूणना चालू किया तो यह problem का solution मेरे को मिला small case में अब यह small case क्या है तो मैंने figure out कि यह website है website है और यह small case actually में क्या है तो यह small case एक brief case आप यहाँ पर समझ लो 10-15 shares का एक brief case 20-30 share का एक brief case आप यहाँ पर समझ लो आप अपना इस brief case के अंदर खुद के भी shares रख सकते हो और अगर आप चाहो तो यहाँ पर ready made भी आपको यहाँ पर मिल जाते है तो अलग-अलग brief case है अलग-अलग small case है small case मतलब brief case अलग-अलग यहाँ पर जुन यैसे कि 10-15 shares का एक small case 10-15 share का एक small case या 10-15 share का आप उसी एक brief case यहाँ पर बोल लो तो मेरा सबसे बड़ा problem यहाँ पर मेरे को solution मिल गया दिक्कत हो रही थी कि long term जैसे आपको यहाँ पर long term मेरे shares है कुछ 8-10 share है तो मैंने उसका एक यहाँ पर brief case बनाया है उसे मैं अपने पास रख लिया small case बनाया मतलब short term shares के मैंने 20-30 share list out किये वो यहाँ पर purchase किया उसका एक small case रख लिया banking shares के मैंने 3-4 अच्छे bank के यहाँ पर share रखे अलग कर लिया इसके साथ chemical sector के मैंने 3-4 share यहाँ पर एक brief case बनाया small case बनाया और उसे यहाँ पर अलग यहाँ पर buy कर लिया वैसे ही auto का तो इससे क्या हुआ कि मेरा जो approach था न approach मेरा काफी ज़्यादा rational हो गया approach मेरा काफी ज़्यादा systematic हो गया अभी तक क्या होता था पुराने जमाने के type पे कि हम यहाँ पर एक ही demate account में long term short term यहाँ पर सब कुछ रख दिये अब वहाँ से हमने short term share जब हमने sell कर दिया तो हमें पता ही नहीं चला कि हमें short term का actual return कितना आया बहुत जादा confusing हो रहा था वो तो यहाँ पर आपको यहाँ पर साफ साफ पता चल जाएगा आपके short term share यानि कि आपने जो short term एक small case बनाया है उसके अंदर 20-30 share है उसका आपको return कितना मिला आपने जब sell किया तो कितना profit हुआ कितना loss हुआ उन particular 20-30 share का ठीक है तो यह काफी अच्छा approach मेरे को यहाँ पर दिखाई दिया दूसरा अगर आप यहाँ पर investing नहीं समझते हैं अगर आप यहाँ पर small case खरीदना चाते हैं और आप यहाँ पर खुद से share नहीं find out कर सकते हैं तो बहुत simple है यह आपको readymate जो shares है वो आपको यहाँ पर provide कर देते हैं review के बाद और अच्छे वाले को यहाँ पर यह एड कर लेते हैं तो इससे आपको काफी जादा मदद होगी इससे जादा आपका approach काफी जादा systematic होगा और इससे जादा काफी जादा इससे आप पैसे बना सकते हैं सभी लोग अभी बेसबरी से इंतजार कर रहे होगा कि अंकी तब यहाँ पर solid plan अपना सामने रख देगा नहीं आप हमेशा याद रखिएगा share बजार में 100 में से 99 लोग पैसा नहीं बना पाते हैं और सिर्फ एक जन पैसा बना कर जाता है 99% लोग इसलिए fail होते क्योंकि वो जल्दी पैसा बनाने के तरफ भागते हैं जल्दी से जल्दी उनको plan चाहिए कि वो यहाँ पर पैसा बना के चले जाए गलत पहले आप approach देखो पूरा funda क्या है systematic बनो rational बनो पैसे तो अपने आप यहाँ पर आ जाएंगे उसकी यहाँ पर चिंता मत करो पहले सुनने की कोशिश करो धीरे दीरे यहाँ पर सुनने की कोशिश करो तो सबसे पहले यहाँ पर जैसा कि अभी तक हमने यहाँ पर आपको क्या बता है हमने आपको solution find करके बता दिया है गुगल में small case लिखना है और सबसे उपर आला क्लिक करना है तो हम इस small case की website में आ गए अब यहाँ पर आपको देखो discover create login में जाना है तो आप यहाँ पर मैं वही password यहाँ पर डाला हूँ अपने demate account का अगर आप 010 के साथ खुलाना चाहते हैं तो जो link है वो मैं आपको description में दे दूँगा आप फटाक से demate account खुला लो ताकि आप यहाँ पर small case यूज कर सको ठीक है तो मैं link दे दूँगा आपको description में मिल जाएगी open करने की mobile number डालके बस छोड़ दो बाखी सब काम हो जाएगा open का अब यहाँ पर यह small case में आपको दिख रहा होगा discover तो आपको discover में जाना है अलग-अलग small case फाइंड करने के लिए अब आप देखो अलग-अलग आपको small case देखने के लिए आपर मिल जाएंगे top 100 stock जैसे आपको देखना यह क्या है तो मैं top 100 stock को यहाँ पर खोलता हूँ तो top 100 stock में इन्होंने 2 ETF रखा हुआ है यह redimate small case है आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ICICI Prudential Nifty ETF और Nippon India ETF Junior 20 यहाँ पर सिर्फ आप 700 रुपए के साथ अपनी minimum investment में यह small case बाई कर सकते हो इसके साथ और भी ऐसे ही अलग-अलग आपको small cases देखने को मिलेंगे जैसे कि आपको यहाँ पर smart beta दिख रहा है 3 ठोक आपको यहाँ पर दिख रहा है 3 small case हम यहाँ पर 3 को देखते हैं कि यह क्या है तो आपको दिख रहा होगा dividend low risk smart beta quality smart beta तो मैं quality smart beta में एक बार जाता हूँ और देखने की कोशिश करता हूँ क्या है तो quality smart beta में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि अलग-अलग stocks and bet में आप जाओगे तो उसमें दिख जाएगा आपको की कौन-कौन से share यहाँ पर available है तो यहाँ पर आप देख सकते कि आपको अलग-अलग प्रकार के share देखने के लिए मिल जाएंगे जहाँ पर आप अपना जो minimum investment भी आपको दिख रहा है वो आप यहाँ पर कर सकते हो यह large cap companies है जो आप यहाँ पर invest कर सकते हो और पूरा का पूरा small case आप यहाँ पर buy कर सकते हो आपको उपर return भी देखने को मिल रहा होगा कि 17% का CAGR आपको दिखाई दे रहा है और जैसे ही आप इसे buy करोगे तो आपको investment में उपर देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा कि आपने जो investment किया है और फिर आप इससे अगर निकलना चाते हो तो exit भी कर सकते हो ऐसी अलग-अलग है थोड़ा सो और हम यहाँ पर explore करने की कोशिश करते हैं value investing है growth investing है तो growth investing देखते हैं growth investing में 3 small case है ready made हम यहाँ पर जाएंगे at fair price में अब आपको देखना है कौन से share है तो आपको यहाँ पर stocks and weightage में जाना है फिर आपको अलग-अलग shares देखने के लिए मिल जाएंगे तो इस प्रकार से small case यहाँ पर काया काम करता है बिल्कुल अब मैं आपका इसको जवाब देता हूँ small case 100% safe platform है हाँ जो यहाँ पर पैसे बनेंगे वो यहाँ पर market link है जैसा market perform करेगा वैसे ही आपके यहाँ पर पैसे बनेंगे ऐसा नहीं कि आपके पैसे कोई यहाँ पर लेके भाग रहा है या फिर गायब हो जाएंगे आपके पैसे 100% बिल्कुल जितने bank में safe है उतने ही पैसे आपके यहाँ पर भी safe है उसके through मैं small case में गया small case के कुछ share यहाँ पर मैं खरीद लिया brief case एक small case खरीद लिया ठीक है अब वो जो small case है वो same चीज मेरे reflect हो जाएगा जिरोधा में जिरोधा का अगर आप यहाँ पर देखोगे कि आपके पास क्या-क्या holdings है तो वो सारा चीज जो अपने small case से खरीद है वो आपको जिरोधा में भी दिखाई देगा तो in case अगर small case बंद भी होता है या कोई भी दिक्कत होती है तो आप उसे directly जिरोधा से sell कर सकते हो या फिर आप जो भी नहीं समझते हो share market में तो आप यहाँ पर इनके readymates small case सीधा यहाँ पर purchase कर सकते हो उसमें आप यहाँ पर SIP कर सकते हो बिल्कुल आप यहाँ पर try कर सकते हो दो तरीका है यह पहला तरीका है दूसरा तरीका मेरा तरीका है my way of investing देखिए मैं share बजार में साफ साफ आपको honestly बत कोशता हो कि मेरे को actual में 20-25%-30% का return यहाँ पर मिल सके ठीक है इसलिए मैं share market में invest करता हूँ और वो 20-25-30% return सालाना मेरे को लंबे समय में मिल सके बिना कोई risk के यह मैं figure out करने की कोशिश करता हूँ जहाँ पर मेरा risk एकदम से यहाँ पर minimum होजा है मैंने काफी study किया इसके और जब मैंने यहाँ पर study किया और मैंने जब figure out किया कि कैसे हम share बजार से बिना किसी risk के 20% सालाना बिल्कुल buffet की तरह अगर हम बात करे बना सकते हैं तो मैंने वो अपरोच यहाँ पर साफ कर दिया कि देश की 10 सबसे बड़ी company में आप सालाना 20% बना सकते हो बिना किसी risk के मेरे plans काफी clear है, मेरे thoughts काफी clear है, अभी मेरे retirement को 30-35 साल तक का यहाँ पर समय है और मैंने figure out कर लिया कि मैं कैसे rational और कैसे systematic approach कर सकता हूँ मैंने देश की 10 सबसे बड़ी company को figure out कर लिया, मेरे निशाने पर है, मेरे target पर है, तो क्या 20% return इन्होंने बनाया है, तो चलिए मैं आप पर छोटा सा यहाँ पर बता देता हूँ कि देश की 10 सबसे बड़ी company ने पिछले 10 साल में कैसा return बनाया है, तो एक साल में इन्होंने predictable returns है, आप इसे predict कर सकते हो कि आने वाले समय में भी यह आपको 20% का return देगी, क्योंकि पिछले 10 साल से लगातार 20% return यहाँ पर बना ली है, तो मैंने सोचा कि क्यों ने इसका brief case बना कर यहाँ पर buy किया जाए, small case यहाँ पर लिया जाए, चलिए मैं आपको यहाँ पर बताता देश की 10 सबसे बड़ी company में invest कर रहा हूँ, 25% का मुझे यहाँ पर return अगर यह company बना कर देती है, क्योंकि मैं HDFC, AMC भी यहाँ पर लूँगा, थोड़ा सा try करूँगा risk को increase करने के लिए, क्योंकि वो जल्दी ही आपको यहाँ पर देश की 10-15 सबसे बड़ी company में शामिल हो 30 साल का समय, 25% का return, मेरी maturity तकरीबन 65 करोड बनती है, 65 करोड आप सोचिए आप इससे क्या ड्रीम यहाँ पर पूरे नहीं कर सकते, 65 करोड यहाँ पर सामने आ रही है, चलिए हैं यहाँ पर कुछ उपर नीचे हो गया, कुछ यहाँ पर गलती हो गई, margin of error हम यहाँ पर ले ल वही आई है, इनका track record ही 20 प्रतिशत का है, आगे भी ऐसी रहेगा, इसमें कोई दो रहा है नहीं है, तो मेरी maturity यहाँ पर तकरीबन 20 करोड की यहाँ पर बनती है, 20 करोड, बिलकुल solid plan of investing है, minimum risk, maximum return वाली है, यहाँ पर guarantee है, मैं ऐसे कुछ भी लेने के लिए तो बोल रहा नह है, मैं तो बोल रहा हूँ, blue chip companies में invest करो, बिलकुल solid plan है, जिससे कि आप यहाँ पर पैसा बना सकते हो, systematic way में बना सकते हो, fall to में demate account खुला के, यहाँ वहाँ पैसा बनाने की कोशिश करने, 60 share, 70 share मत करिये, approach को rational रखिये, और सिर्फ दो काम आपको करने की जरूरत है, patience रख है, तो यह था मेरा plan, solid plan, पैसे बनाने का, देखे, सुनने में तो यहाँ पर 60, 65 करोड काफी जादा है, यहाँ पर impossible, impractical, यहाँ पर practical नहीं लगते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर calculator का use करके आपको दिखाने जा रहा हूँ कि यह बागई में यहाँ पर कितने practical है, देख साल के लिए, expected return मैं 25 डालता हूँ, और यहाँ पर calculate करने की कोशिश करता हूँ कि कितना maturity आता है, तो आप यहाँ पर देख सकते है, maturity आता है, 65 करोड की आसपास यहाँ पर आ जाता है, सिर्फ 28 लाग का investment है, 28 लाग पर आपको यहाँ पर इतना पैसा देखने को मिलेगा, इस इसके साथ अगर मैं 20% करता हूँ और 20% को calculate करता हूँ, तो तकरीवन 19 करोड के आसपास यहाँ पर आता है, याने कि 20 करोड के आसपास जो amount है, वो achieve यहाँ पर easily हो जाती है, सिर्फ 8000 के SIP के, देखिए ऐसे मैं अपनी investment को forward कर रहा हूँ, धीरे धीरे यहाँ पर मैं यहाँ करता हूँ, वो 10 company कोन सी है, वो 10 company का मैंने small case कैसे बनाया है, और वो 10 company से आप यखीर नहीं करोगे कि मैं अभी तक 40% का return generate कर चुका हूँ, 40% का return, पूरे proof के साथ वो वीडियो में दिखाया हूँ, वो वीडियो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, उसकी मैं link आप एक बार आप जरूर देखिएगा, तो आपको यहाँ पर और clarity मिल जाएगी, चाहे तो आप इस solid plan को अपना सकते हो, चाहे तो आप इस solid plan को यहाँ पर नहीं अपना सकते हो, जो भी करना है, फैसला तो आपका है, तो आप ध्यान से जरूर से एक बार सोचेगा, लेकीन में जरूर बोलना चाहता हूँ, अगर आप अभी भी 30s, 40s में हैं, और प्लान कर रहे हैं, पैसा बनाने का stock market से, तो आप एक काम कर सकते हैं, मेरे जैसे अगर आप investing करना चाहते हैं, मेरे साथ अगर आप investing करना चाहते हैं, तो आप हमारे channel को यहाँ पर subscribe के बाजू में join दिख र आप दिख रहो, वह मैं आपको यहाँ पर बता दिया हूं, जो खुद dть account में use करता हूं, जिरूद मैं आपको यहाँ पर बता दिया हूं, उसकी मैं link आपको description में दे दिया हूं, चाहो तो आप यहाँ से अपना dim paint account खुला सकते हैं, मैं जो small case यूज करता हूं, उसकी भी म मैंने आपके यहाँ पर सामने रख दी मैं अपना plan भी honestly आपके सामने यहाँ पर रख दिया तो इस video को अभी के लिए यही पर खतम करते हैं मेरे लिए एक काम जरूर से कर दीजेगा इस video को आप like करिए आपका like मेरे लिए बहुत importance रखता है तो like जरूर से करिएगा अगर पस देता हूँ mutual fund finance banks economy के बारे में और भी चीजे मुझसे जानना चाते है तो मेरे चैनल को कर सकते है subscribe मैं आपके लिए ऐसे videos लेकर आते रहूँगा तो बस फिलाल के लिए इस video में इतना ही मिलूँगा आपसे जल्दी ही